आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
रेनबो हॉस्पिटल में अत्याधुनिक सीटी स्कैन सुविधा शुरू की गई है। नई एवं आधुनिक आगरा क्षेत्र की ये पहली ऑप्टिमा 128 सीटी स्कैन मशीन है, जिसका संचालन वरिष्ठ न्यूरोसर्जन डॉक्टर आरसी मिश्रा ने स्कैनिंग रूम का फीता काटकर आरंभ कराया।
रेनबो अस्पताल में अत्याधुनिक सीटी स्कैन सुविधा शुरू की गई है। नई एवं आधुनिक आगरा क्षेत्र की पहली ऑप्टिमा 128 सीटी स्कैन मशीन का संचालन वरिष्ठ न्यूरोसर्जन डॉक्टर आरसी मिश्रा ने स्कैनिंग रूम का फीता काटकर आरंभ कराया। डॉक्टर आरसी मिश्रा ने बताया कि रेनबो अस्पताल चिकित्सा सुविधाओं को विकसित करने में हमेशा ही अग्रणी रहा है। नवीनतम तकनीक आधारित उपचार और उपकरणों को यहाँ सबसे पहले संचालित किया जाता है। अस्पताल के निदेशक डॉक्टर नरेंद्र मल्होत्रा ने बताया कि यह आगरा क्षेत्र की पहली 128 स्लाइड वाली सीटी स्कैन मशीन है, जिससे हृदय, मस्तिष्क, लिवर, किडनी, पेट की सीटी एंजियोग्राफी की जा सकेगी। डॉक्टर जगदीप मल्होत्रा ने बताया कि इस मशीन के जरिए स्कैन को और गुणवत्तापूर्ण बनाया जा सकेगा, गहन जांच संभव हो सकेगी। रेनबो कार्डियक केयर के डायरेक्टर डॉक्टर विनीश जैन ने बताया कि आगरा और आसपास के क्षेत्र की यह ऐसी पहली अत्याधुनिक सीटी मशीन है जिससे मरीजों को बड़ी राहत होगी। इसकी मदद से हृदय की नसों की सीटी द्वारा एंजियोग्राफी भी अब संभव हो गई है। इसके अलावा पूरे शरीर की नसों की सीटी एंजियोग्राफी बेहतर ढंग, उच्च गुणवत्तापूर्वक तरीके से की जा सकेगी। हृदय की अन्य बीमारियों की पहचान और बेहतर तरीके से करने में भी यह मददगार होगी। वरिष्ठ पेट, लिवर एवं आंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर हिमांशु यादव ने बताया कि हाई रेजोल्यूशन से पेट की नसों को गहनता से देखने, पेट के जटिल मामलों की पहचान और पेट के कैंसर की पहचान कर उपचार की योजना में यह मशीन बेहद मददगार है। आईसीयू प्रभारी डॉक्टर वंदना कालरा ने भी मशीन को जटिल रोगों के इलाज में मददगार बताया। रेडियोलॉजी विभाग के डॉक्टर राहुल गुप्ता ने बताया, इस मशीन की स्पीड बेहद तेज होती है। ऐसे में पहले जितने समय में एक मरीज का टेस्ट होता था, अब उतने ही समय में अब तीन से चार मरीजों की जांच आसानी से हो जाएगी। इससे सीटी एंजियोग्राफी भी हो जाएगी। फिजिशियन डॉक्टर विश्वदीपक ने बताया कि रेडियोलॉजी विभाग में यह उन्नत सीटी स्कैन की सुविधा उपलब्ध हो गई है। रेडियोलॉजी विभाग में इस मशीन के जरिए डॉक्टर राहुल के साथ ही डॉक्टर वसीम अख्तर के निर्देशन में टेक्नीशियन अमित, शशिकांत, राहुल और शशांक मरीजों को अपनी सेवाएं देंगे। सी न्यूज के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।